मित्रों जय माता दी। मित्रों पूरे दो सौ इक्यावन सालों के बाद मीन राशि के भाग्य को शनिदेव अपने हाथों से लिख चुके हैं। ऐसे में आपके जीवन में चल रही समस्याओं से अब आपको समाधान शनिदेव दिलवाने वाले हैं। मित्रों आपको बता दें कि मीन राशि वाले जातकों को भाग्य के जितने भी परिवर्तन होंगे सारे के सारे सकारात्मक परिवर्तन होने वाले हैं और शनिदेव की दया दृष्टि आपके और आपके परिवार पर होने वाली है। मित्रों पूरे दो सौ इक्यावन सालों के बाद ऐसा संयोग शनिदेव बना रहे हैं आपके जीवन में। ऐसे में आज के इस वीडियो को आप अकेले सावधान और शांत होकर मन को स्थिर करके पूरा देखें। अगर आप इस वक्त अकेले ना हो तो इस वक्त आप इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी सिर्फ और सिर्फ आपको ही जाननी, समझनी और सुननी चाहिए। इस वीडियो में बताई जाने वाली जानकारी सारी की सारी रहस्यमयी है, जो सिर्फ और सिर्फ आप ही जान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मीन राशि वाले जातकों के पूरे भाग्य को किस प्रकार से शनिदेव बदल रहे हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों अब आप अपने काम धंधे और व्यापार में अच्छा लाभ कमा सकोगे। बेरोजगार लोगों को रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। जो लोग अपने प्यार की तलाश कर रहे हैं उन्हें अपना पहला सच्चा प्यार अवश्य मिलेगा। आपके पारिवारिक झंझटों का निपटारा होगा। आपको बताना चाहेंगे कि आप मीन राशि के अगर जातक हैं तो अचानक से संसार की सबसे बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है। आने वाले दिनों में आप जमीन, मकान और वाहनों को खरीद सकते हैं। मित्रों जैसा कि आप सभी को पता है, शनिदेव न्याय के देवता माने गए हैं और शनिदेव के दया दृष्टि एक बार जिस भी जातक पर पड़ती है उनको अपने जीवन में चल रही समस्याओं से छुटकारा मिलता है। सुख समृद्धि और अनेक प्रकार की खुशियां जीवन में, घर परिवार में दस्तक देती है। ठीक उसी प्रकार मीन राशि वाले जातकों के जीवन में शनिदेव अपने दया दृष्टि बना चुके हैं। शनिदेव आपके भाग्य को खुद अपने हाथों से लिख चुके हैं। ऐसे में अब दुनिया की कोई भी ताकत आपको अपने जीत दिलवाने में रोक नहीं सकती। आप अपने करियर में लगातार सफलता की ओर बढ़ेंगे। कार्यक्षेत्र में आने वाली सभी अड़चने दूर होंगे। आपका घर और समाज में मान सम्मान अधिक रहेगा। आपको अच्छे परिवार से विवाह का प्रस्ताव आ सकता है।
आने वाले दिनों में आपके लिए सबसे अहम और सबसे महत्वपूर्ण दिनों रहेंगे। आपको सैलरी में प्रमोशन मिल सकती है, सरकारी कार्यों में आपको छुटकारा मिलेगा। आपको बताना चाहेंगे कि सरकारी जॉब मिलने से और माता-पिता का नाम रोशन करने का आपको मौका मिलेगा। आपको बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में धन से जुड़ी चल रही परेशानियां दूर होंगे, सरकारी नौकरी भी अब आपका लग सकता है। मित्रों, इन दिनों आपको बताना चाहेंगे कि भगवान भोलेनाथ की दया दृष्टि भी आपके ऊपर बनेंगे, जिनकी वजह से आपको व्यापार के क्षेत्र में बड़ी खुशखबरियां मिल सकती हैं। इन राशि वाले जातकों को बताना चाहूँगा कि आने वाले दिनों में आप अपने व्यापार में खूब लाभ कमा सकोगे। आपको अपना सच्चा प्यार पूरी तरह से मिलेगा। जीवन के बुरे समय का समाप्त होने वाला है और अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। आपको जल्दी कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेंगे, जिससे आपकी किस्मत हीरे मोती की तरह चमक उठेंगे। नौकरी करने वालों को प्रमोशन मिल सकता है। आपकी आर्थिक स्थितियों में लगातार सुधार आएगा। आपके लिए आने वाला समय बेहद ही शुभ रहेगा। आपको अपने जीवन में अचानक से बड़ी खुशखबरी मिल सकती है और अचानक कई बड़े बदलाव, कई बड़े चमत्कार होंगे। कारोबार में अचानक लाभ मिलने के योग हैं। शनिदेव की कृपा से आपको कई बार अनजान जगह से भी धन लाभ होगा। आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे और मीन राशि के जातकों का आने वाला समय आर्थिक तौर पर बहुत ही अच्छा गुजरेगा। नौकरी धंधे के लाभ, अतिरिक्त आय की आप बढ़ोतरी कर सकोगे। मित्रों, इस समय आपको बताना चाहेंगे कि महादेव भोलेनाथ के साथ साथ शनिदेव भी आप पर काफी प्रसन्न हैं। महादेव की कृपा से मीन राशि के लोगों की बंद किस्मत बहुत ही जल्द खुलने वाली है। आपको अपनी सभी परेशानियों से जल्दी ही छुटकारा मिलेगा। यह आप अपना जीवन हंसी खुशी से व्यतीत कर सकेंगे। आप काफी ऊर्जावान महसूस करेंगे। अचानक आपको धन लाभ हो सकता है। कार्यस्थल में बड़े अधिकारी आपकी तारीफ करेंगे। आपको अपनी कठिन मेहनत का अच्छा लाभ प्राप्त होगा। व्यापार में आपको सफलता हासिल होंगे। दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याएं, दाम्पत्य जीवन में चल रही परेशानियां दूर होंगे। इन राशि वाले लोगों को मां लक्ष्मी की कृपा से व्यापार में भारी मुनाफा मिलने के योग हैं। आप अपने कामकाज में लगातार प्रगति हासिल करेंगे। आपका कोई लाभदायक समझौता हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। घर परिवार के लोगों का हर तरह से आपको सहयोग मिलेगा। मित्रों, आप अपने कामकाज में संतुष्टि पा सकोगे। पारिवारिक जीवन आपका काफी अच्छा रहने वाला है। आपको कोई कानूनी मामलों में सफलता मिल सकती है।
मित्रों, आगे जो जानकारियां बताई जा रही हैं उसे सिर्फ और सिर्फ आप अकेले में देखें, क्योंकि आगे जितनी भी जानकारियां हैं वो सारी के सारी आपके जीवन से जुड़े उन तमाम रहस्यों के बारे में बताएंगे जो कि आपको अपने जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है। मित्रों, आपके ऊपर माता कालरात्रि की कृपा दृष्टि सबसे अधिक बन रही है। माता कालरात्रि का नाम लेकर आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता। आपको अपने घर में सबसे ज़्यादा बड़े भाइयों का सपोर्ट मिलेगा और आप समाज में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाबी हासिल करेंगे। अगर आप कोई नया वाहन खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा समय की शुरुआत हो चुकी है। आप जो भी निर्णय लेंगे आपको काफ़ी अच्छे सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होंगे। आप प्रॉपर्टी दलाली ब्याज से अधिक धन कमा सकोगे, जिनसे आपके परिवार वाले आप पर गर्व महसूस करेंगे। आपके ऊपर पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। आपके समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ेंगे। आप लोगों के आने वाले समय में बहुत ही अनुकूल परिणामों की प्राप्ति हो सकती है। व्यापारी वर्ग के लोगों को समझौता में लाभदायक रहेगा। आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें। अचानक से आपकी किस्मत चमकने वाली है। अचानक धन लाभ का खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपके घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आएंगे। कारोबार में नए नए मौके हाथ लगेंगे। आपको अपने मित्रजनों की तरफ से खुद बड़ी खुशखबरी मिलने की संभावना है। छात्र प्रतियोगी परीक्षा में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिखाएंगे। वैवाहिक जीवन में सुखियां रहेंगे। आपको अपने चारों ओर खुशियां ही खुशियां रहेंगे। पारिवारिक जीवन आपका शांतिपूर्ण रहेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेंगे। शनिदेव की क्रिया दृष्टि आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही हैं, जिसकी वजह से आपको अचानक से बड़ा धन लाभ हो सकता है। आप अपनी आर्थिक स्थितियों को पहले से अधिक मजबूत कर सकेंगे। शनि की दया दृष्टि आपके जीवन में कई तरह के बदलाव ला सकते हैं। आप सच्चाई का दामन पकड़कर चलते हुए जल्दी ही अपने जीवन में बड़ा बदलाव कर सकोगे। आपको बच्चों की तरफ से सहयोग मिलने वाला है। अगर आप किसी के साथ लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उस व्यक्ति से दूर रहने की जरूरत है। आप अपने मन में सोचे गए कार्य को जल्दी ही जल्दी कर सकोगे। आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने जीवन में चल रही परेशानियों से काफ़ी छुटकारा मिलेगा। इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे कि आने वाला समय भगवान शिव के आशीर्वाद से सुकून भरा रहेगा। मानसिक और शारीरिक परेशानियां दूर होंगे। प्रमोशन के साथ साथ हस्तांतरण हो सकता है। ऑफिस में आपके साथी आपकी मदद करने में कामयाब रहेंगे। आपके द्वारा की गई मेहनतें रंग लाएंगे। किसी यात्रा के दौरान आपको अच्छा फायदा मिल सकता है। आपके इनकम में बढ़ोतरी होंगे। आप आत्मविश्वास से भरपूर रहेंगे। प्रेम जीवन बेहतर रहेगा। अविवाहित लोगों को विवाह का अच्छा रिश्ता मिल सकता है। महादेव की कृपा से आपका लकी का समय शुरुआत हो चुका है, जिनके सभी कार्य समय पर पूरे होंगे।
आपको प्रेम संबंधित मामलों में अच्छे परिणाम हासिल होंगे। आप अपने भविष्य की योजनाओं पर सोच विचार कर सकते हैं। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल रहेंगे। आपका मन भी शांत रहेगा। नौकरी पेशा वालों को बताना चाहूँगा कि आप बोनस के टिप मिल सकते हैं। आप घर पर कोई धार्मिक आयोजन कर सकते हैं, जिससे घर में हर्ष और उल्लास का वातावरण बना रहेगा। आपका जीवन और ही बहुत स्नेही और प्यार करने वाला रहेगा। शुभ सौभाग्य की बढ़ोतरी होंगे। आपको काम में काफ़ी सफलता मिल सकती है। मित्रों, इस समय बताना चाहेंगे कि मीन राशि वाले जातकों के काफ़ी लंबे से समय से रुके हुए पैसा भी आपको वापस मिल सकता है। विद्यार्थी वर्ग के लोगों का समय अति उत्तम रहेगा। आपको प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिल सकेंगी। आर्थिक स्थितियों में सुधार आने के योग बन रहे हैं। परिवार में सुखद वातावरण का माहौल भी रहने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि इस समय आप किसी महिला की तरफ आकर्षित हो सकते हैं। शुभ अवसर आपको प्राप्त होगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होंगे। कारोबार में चली आ रही बड़ी परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। पदोन्नति प्राप्त होंगे। सामाजिक प्रसंग में कुछ बड़े सुधार देखने को मिलेंगे। नौकरी पेशे में कुछ बड़ी खुशखबरियां प्राप्त होंगी। आपके रुके हुए सारे काम बनेंगे। इस समय विद्यार्थियों को भी अनेक लाभ मिलने के योग हैं। अगर कोई विद्यार्थी आपके मनपसंद कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन विद्यार्थियों के लिए समय काफ़ी शुभ है। आपको लिए काफ़ी अच्छे परिणामों के प्राप्ति होंगे। मित्रों, आपका समय शुरू हो चुका है। शनिदेव के दया दृष्टि आपके जीवन में चल रही सभी परेशानियों को दूर करेंगे तथा आप अपने जीवन में काफ़ी तरक्की कर सकोगे। आप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की भी विशेष रूप से दया दृष्टि में रहोगे, उनकी भी कृपा आपको मिलने वाली है। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी। मित्रों, जय।